तो नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्त, इस वीडियो में बात करने वाले हैं संविदा जीएनएम एएनएम कृषि पर्यवेक्षक, ये तीनों ही भर्ती परीक्षाएँ तीन और चार फरवरी को आयोजित होनी है। तो इनके प्रवेश पत्र कब जारी होंगे, परीक्षा के लिए ड्रेस कोड क्या रहेगा, परीक्षा में जो एंट्री का समय है वो क्या रहेगा, ई ऑप्शन जो है पांचवा जो ऑप्शन है, फिफ्थ ऑप्शन है वो क्या रहेगा, तमाम जानकारी दोस्तों कर्मचारी चयन बोर्ड ने ऑफिशियल प्रेस नोट जारी करके इन तीनों ही भर्ती परीक्षाओं के बारे के में बताया है। प्रवेश पत्र कब जारी होंगे, तमाम इन्फॉर्मेशन। सबसे पहले देखिए दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड संविदा जीएनएम जो भर्ती परीक्षा है तीन फरवरी को जीएनएम वालों की भर्ती का जो परीक्षा का समय है दस से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक। एएनएम का जो परीक्षा समय है दोपहर बाद तीन बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक, और जो कृषि पर्यवेक्षक है वो चार फरवरी के यानी रविवार के दिन होगी ये, और ये दोनों भर्ती परीक्षाएँ शनिवार के दिन होंगी। दस से लेकर बारह बजे तक कृषि पर्यवेक्षक का समय चार फरवरी को रहेगा। अब साथियों जो प्रवेश पत्र है वो यहाँ पर देखिए, बोर्ड द्वारा परीक्षार्थियों को अलग से प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र प्रेषित नहीं किए जाएंगे। उक्त परीक्षाओं के ई प्रवेश पत्र दिनांक पच्चीस एक दो हज़ार चौबीस व छब्बीस एक दो हज़ार चौबीस से उनके द्वारा आवेदन पत्र में दर्ज किए मोबाइल नंबर पर डाउनलोड रिसीव कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये कहा गया है, यानी कि आप लोगों के जो प्रवेश पत्र हैं सत्ताईस एक से, क्या सत्ताईस एक से आप लोग बोर्ड की वेबसाइट से इसका प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकेंगे। ठीक है साथियों, सत्ताईस एक से आप लोगों के प्रवेश पत्र आ जाएंगे। किससे? S S O I D से आप लोग डाउनलोड कर सकेंगे। ठीक है साथियों, इसके अलावा जो महत्वपूर्ण जो है अपडेट वो ये है कि जो परीक्षा का समय है उससे आप लोगों को डेढ़ घंटे पहले पहुंचना है। ठीक है ना, कितने घंटे पहले? डेढ़ घंटे पहले। मान लीजिए जैसे ये दस बजे की परीक्षा है तो नौ बजे जो है लास्ट एंट्री टाइम रहेगा। क्या रहेगा? नौ बजे के बाद कोई एंट्री नहीं दी जाएगी। और यहाँ पे अगर तीन बजे है कोई परीक्षा तो दो बजे से दो बजे के बाद कोई एंट्री नहीं दी जाएगी। यानी कि डेढ़ घंटे पहले पहुँचने की कोशिश करें और कम से कम एक घंटा पहले तो पहुँचना ही हर हाल में। एक मिनट भी हुई, नौ बजकर एक मिनट दो मिनट भी हुए, या किसी में दो बजकर एक दो मिनट हुआ, या दस बजकर एक दो, नौ बजकर एक दो मिनट हुआ, तो प्रवेश नहीं दिया जाएगा। डेढ़ घंटे पहले पहुंचना है। और यहाँ पर कहा गया कि परीक्षा से एक घंटे पूर्व परीक्षा केंद्र का गेट जो है, प्रवेश द्वार जो है बंद कर दिया जाएगा। इस बात का ध्यान रखें। अब आप लोगों को जो प्रवेश पत्र आप लोग निकालेंगे उसके साथ आप लोगों को एक पहचान पत्र लेके जाना है, ठीक है। आधार कार्ड, क्या लेके जाना है? आधार कार्ड। प्रवेश, जो प्रवेश पत्र होगा उसके साथ आधार कार्ड लेके जाना, और आधार कार्ड में भी डेट ऑफ बर्थ अंकित हो, ठीक है ना। डेट ऑफ बर्थ, जैसे किसी के डेट ऑफ बर्थ है दो पाँच जैसे उन्नीस सौ पंचानवे, तो इस तरीके से, ऐसा नहीं हो कि भाई उन्नीस सौ पचानवे लिखा हो तो फिर डेट ऑफ बर्थ में दिक्कत वहाँ पर होगी। कोई विशेष परिस्थिति होगी तो ही PAN card, passport, driving licence ये यहाँ पर मिलान कर सकते हैं। तो जिनके आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ अंकित नहीं है, केवल सन लिखा हुआ है, ठीक है ना भाई, जैसे उन्नीस सौ पचानवे लिखा हुआ है, तो वो आधार कार्ड भी ले जाएं, साथ में एक ऐसी PAN card, passport, driving licence, मतदाता पहचान पत्र ले जा सकते हैं। बाकी आधार कार्ड मस्ट, ये चाहिए, ज़रूरी है प्रवेश पत्र के साथ, ठीक है। उसके साथ में दोस्तों एक आप लोगों को रंगीनतम जो है पासपोर्ट साइज फ़ोटो, क्या पासपोर्ट साइज फ़ोटो। अब फ़ोटो आप लोग सुन लीजिए, एक महीने से ज़्यादा पुराना नहीं हो, किसी के पास नहीं है फोटो, ज़्यादा पुराना है, दो महीने, छः महीने, आठ महीने, दो साल पुराना, वो फोटो नहीं चलेगा पी फोर साइज का, ठीक है। एक महीने से ज़्यादा का पुराना फ़ोटो नहीं हो जो आप लोगों को प्रवेश पत्र पे चिपकाना होगा, ठीक है साथियों, ठीक है ना। एक फ़ोटो चाहिए होगा, वैसे आप लोग दो तीन ले जा सकते हैं, ठीक है ना, ताकि मान लो एक गिर जाए, नहीं मिले आपको तो फिर दिक्कत होगी। तो फोटो जो आप लोगों को प्रवेश पत्र के लिए चाहिए होगा वो एक माह से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, ठीक है। और आप नीले रंग का जो पेन है वो उपयोग में ले सकते हैं, ठीक है। क्या? नीले रंग का पेन, ठीक है। दो पेन ले जाना कम से कम, एक मत लेके जाना, कई बार मान लो बंद हो गया, नहीं चल पाया पेन, क्योंकि रिफिल, ठीक है, सर्दी का वक्त है, रिफिल में स्याही वगैरह जम जाए, नहीं चले तो फिर दिक्कत होगी, इसलिए दो पेन लेके जाने हैं। अब सुन लीजिए क्या क्या लेके जाना है। सबसे पहले एडमिट कार्ड, ठीक है, आधार कार्ड, ठीक है साथियों। तीसरा क्या हो गया आप लोगों का, पेन हो गया, ठीक है ना, और एक हो गई फोटो, ठीक है। चार चीज़ें आपके साथ होनी चाहिए, पांचवी चीज़ कोई नहीं हो। अब उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों का फेस रिकॉग्नाइजेशन होगा, ठीक है, यानी जिस तरीके से आधार कार्ड जब हम बनवाते हैं तो हमारी आंखों की पुतली और ये अंगूठे वगैरह पूरे चिन्ह लेते हैं, इस तरीके से होगा, ठीक है, ये भी है। और घड़ी नहीं पहन सकते आप लोग। इसके अलावा आ, किसी भी प्रकार का पेन, पानी की बोतल, purse, bag, geometry, pencil box, plastic pouch, calculator, ये तमाम चीज़ें प्रतिबंधित हैं, ये लेकर के नहीं जाएं, ठीक है भाई। अब यहाँ पर देखिए, परीक्षा में सम्मिलित होने तो ड्रेस कोड, ड्रेस कोड आप लोगों को देखिए, coat, tie, muffler, jacket, jerkin, blazer, shawl आदि नहीं पहन कर आवें। परीक्षार्थी शर्ट बिना जेब वाली गर्म जर्सी, स्वेटर जिसमें बड़े बटन नहीं लगे हों पहन कर आवें। एक ऐसी चीज़ आप लोगों को विशेषकर महिलाएं ध्यान दें, क्योंकि आप लोगों की जो जैकेट वगैरह होती है सर्दी की, उसमें बड़े बड़े बटन होते हैं, ठीक है। तो ऐसे बड़े बटनों की अलाउड नहीं है, सिंपल आप लोग पहन सकते हैं, ठीक है ना। उसके अलावा देखिए समस्त परीक्षार्थी मास्क भी आवश्यक रूप से पहनकर, ये यहाँ पर इसमें बताया गया है। और देखिए महिलाएं अपने बालों में रबड़ बैंड या साधारण किस्म की हेयर पिन लगा कर आ सकती हैं। जो जो जूड़ा वगैरह बोलते हैं ना जिसको, भाई मुझे ज़्यादा भी नहीं पता, यानी कि जो बड़ा चौड़ा होता है ना वो बालों को बांधने के लिए, तो बड़ा नहीं हो, सिंपल हो, रबड़ आप लोग डाल सकती हैं, ठीक है। तो ये साधारण किस्म का हो रबड़ बैंड वगैरह, ठीक है ना। इसके अलावा देखिए परीक्षार्थियों को पूरी आस्तीन का कुर्ता, शर्ट, ब्लाउज आदि पहनकर अपनी वेशभूषा में बड़ा बटन किसी प्रकार के बैज या फूल आदि इत्यादि लगाकर नहीं होगी, यानी कि बड़ा बटन नहीं हो कहीं पर भी, ठीक है ना, आपकी ड्रेस में। ये है। परीक्षार्थियों को लाख कांच की पतली चूड़ियों के अलावा किसी प्रकार के जेवरात, ठीक है भाई, लाख मतलब चूड़ियों के अलावा कान की बाली, अंगूठी, ब्रेसलेट, ये है ना भाई मत पहन कर जाना। महिला अभ्यर्थी ध्यान दें, कान की बाली, अंगूठी, ब्रेसलेट, ये जो भी सिस्टम है, ठीक ना, श्रृंगार के जो विभूषण वगैरह वो नहीं पहनने। अगर आप लोग अंगूठी पहन के चले गए, उंगली में फंसी रह गई तो आपको बाहर निकाल दिया जाएगा, फिर उसे निकलवाने के लिए कोई सुनार की दुकान देखनी पड़ेगी, नहीं मिली तो फिर आप लोग बाहर हैं, ठीक है। एक घंटे पहले एंट्री दी जाएगी, एक घंटे बाद जो है नहीं एंट्री मिलेगी, यानी 10 बजे परीक्षा तो 9 बजे लास्ट गेट बंद कर देंगे, ये बात आप लोग ध्यान रखें। और बाकी ये भी आप लोग देखें, परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र में किसी प्रकार की घड़ी, धूप का चश्मा, बेल्ट, हैंडबैग, हेयर पिन, गंडा, ताबीज वगैरह, ये जो कुछ भी है, मफलर, स्कार्फ, ये पहनकर शामिल नहीं होंगे। जूते, सैंडल, मोजे छोटे टखनों तक के पहनकर आ सकते हैं, ठीक है। जूते पहन सकते हैं, सैंडल पहन सकते हैं, मोजे वगैरह पहन सकते हैं छोटे टखनों तक के, ठीक है दोस्तों, ये यहाँ पर है। और ये भी है दोस्तों, जो सिख अभ्यर्थी हैं वो यहाँ पर, किंतु कृपाण छोटी होनी चाहिए। जो जो अभ्यर्थी है ना सरदारी कौम से सिख समाज के जो अभ्यर्थी हैं उनको कड़ा कृपाण और पगड़ी इनके शामिल होने की अनुमति दी जाएगी, ठीक है ना। तो ये छोटा पहन करके जाएं जो भी, ठीक है साथियों। तो ये जानकारी थी। और मास्टर प्रश्न पत्र उनकी वेबसाइट पर उपलब्ध करे जाएंगे, बाद की बातें हैं। तो आप ये जानकारी थी मिल ली है ना, तो इन बातों का ध्यान रखें, ठीक है। एक बार फिर से बता दिया जाएगा, 27 तारीख से आप अपना प्रवेश पत्र है जो डाउनलोड कर सकेंगे SSO ID के माध्यम से, ठीक है ना साथियों। और अब आपको लोगों का सवाल ये होगा कि भाई कितने जिलों में परीक्षा सेंटर आएंगे। देखिए एनएम हो, जीएनएम हो या कृषि पर्यवेक्षक हो, 33 के 33 जिलों में सेंटर नहीं आएंगे।
संभाग स्तर पर परीक्षा होगी, तीन चार पाँच जिलों से ज़्यादा सेंटर नहीं आएंगे कहीं के भी, ठीक है भाई। बीकानेर आ सकता है, अजमेर आ सकता है, जयपुर आ सकता है, उदयपुर आ सकता है, कोटा आ सकता है, ये पाँच छः जिलों में परीक्षा होगी। पूरे राजस्थान में सेंटर नहीं आएंगे। गृह जिला किसी को मान लो कोई बीकानेर का बीकानेर ही मिल जाए तो किस्मत की बात है, बाकी ये सवाल नहीं हो कि हम तो डूंगरपुर से हैं तो हमको यहाँ पर अजमेर क्यों दे दिया गया। सारे जिलों में नहीं हो क्योंकि इनमें अभ्यर्थी कम हैं। क्या अभ्यर्थी कम हैं तो सब जिलों में व्यवस्था नहीं की जा सकती, इसलिए पाँच छः जिलों में सेंटर आएंगे, ठीक है ना, संभाग स्तर पर आएंगे। और 27 तारीख से आप अपना प्रवेश पत्र S S O I D से डाउनलोड कर सकेंगे। आपके व्हाट्सएप नंबर पर भी भेजा जाएगा, ठीक है, इस नंबर से कोई मैसेज आएगा आप लोगों को तो वहाँ से भी आप लोग प्रवेश पत्र अपना निकाल सकेंगे, ठीक है साथियों। तो ये जानकारी थी फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। ये, ये जो अपडेट है, नोटिफिकेशन है, जिसको देख करके हम बता रहे हैं, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया। जय हिंद, जय भारत।